तो दोस्तों, ये वीडियो उन किसान साथियों के लिए खास होने वाला है जिनके खेतों में फसलों की पैदावार बहुत ही कम होती है। तो आप जैविक खाद को काम में लेके अपनी फसलों की पैदावार वो बढ़ा सकते हैं और इसके लिए राजस्थान सरकार आपका भरपूर सहयोग करने वाली है। मात्र सौ रुपए के खर्चे में आप घर बैठे ये जैविक खाद वो प्राप्त कर सकते हैं। जी हां, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप बायोफर्टिलाइजर यानी जैविक खाद के लिए घर बैठे अपने मोबाइल से ऑनलाइन आवेदन form है वो कैसे भर सकते हैं। दोस्तों, ये जानकारी मैं आपको इसलिए भी दे रहा हूं, देखिए इस स्कीम के बारे में बहुत ही कम किसान साथियों को मालूम है। अगर आपको भी जानना है तो मेरे साथ है वो आप बने रहिए। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो दोस्तों, वैसे यदि हम अपने लोकल मार्केट से जैविक खाद खरीदने के लिए जाते हैं तो हमें काफी पैसा वो देना पड़ता है, लेकिन इसी जैविक खाद पे राजस्थान सरकार के द्वारा किसानों को सब्सिडी है वो दी जा रही है और जिसके बारे में बहुत ही कम किसान साथियों को मालूम है। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पे देख रहे हो, लगभग सौ रुपए के खर्चे पे आपको ये जैविक खाद है वो प्राप्त हो जाती है और जिसका छिड़काव आप अपने खेतों में कर सकते हैं। अब जिन भी किसान साथी के एक हेक्टर यानी लगभग दस बीघा से अधिक जमीन है और कुआं भी है तो वो इस जैविक खाद के लिए आवेदन कर सकता है। चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि ये खाद प्राप्त करने के लिए आपको आवेदन कैसे करना है। तो दोस्तों, आवेदन सिर्फ और सिर्फ आपके मोबाइल से ही आपको करना है और इसके लिए आपको अपना जो मोबाइल फोन है अपने हाथ में लेना है। जैसे कि मैंने यहां पे ले लिया। अब आगे साथ साथ में मैं आपको स्क्रीन पर इसकी प्रोसेस दिखाने वाला हूं जिसको आपको यहां पे फॉलो करना है। दोस्तों, करना क्या है कि सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में एक मोबाइल एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल करना है या फिर डाउनलोड करना है। सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर है वो ओपन कर लेना है और यहां पे आपको लिखना है rajkisansuvidha। जैसे आप rajkisansuvidha लिखोगे तो यहां पे देखिए कृषि विभाग की ये एप्लीकेशन आ जाएगी जिसका नाम है rajkisansuvidha। इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको इसको ओपन करना है। चलिए मैं यहां से इसको डायरेक्ट है वो ओपन कर लेता हूं और ओपन करने के बाद देखिए इस तरह का इंटरफेस आपको यहां पे दिखाई देता है। अब सबसे पहले आपसे ये पूछा जाएगा यहां पे आगे बढ़े तो आपको नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आप आगे बढ़ जाओगे। तो सबसे पहले तो देखिए यहां पे इस तरह का इंटरफेस आपको यहां पे वो दिखाई देगा।
अब दोस्तों देखिए, आवेदन करने से पहले आपको इस मोबाइल एप्लीकेशन में वो लॉगिन करना पड़ेगा और लॉगिन आपको अपने मोबाइल नंबर से करना है। तो यहाँ पे देखिए, इस मोबाइल एप्लीकेशन के सबसे लास्ट में आपको ये लॉगिन का ऑप्शन है वो मिल जाता है। ठीक है, यहाँ पे हम आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूं, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। तो चलिए मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर वो लिखता हूं और ध्यान रखना आपको वही मोबाइल नंबर ये लिखना है जिस किसान के लिए आप आवेदन करने जा रहे हो उसी किसान का आपको यहाँ पे लिखना है। और ध्यान रखना ये मोबाइल नंबर है जन आधार कार्ड में और आपके आधार कार्ड के साथ भी वो लिंक होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं मोबाइल नंबर वो लिख देता हूं। उसके बाद आपको ओटीपी भेजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो एक ओटीपी है यहाँ पे आ जाएगी। ठीक है, तो इंटर ओटीपी करना है और ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है और ओटीपी डालने के बाद आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप इसे वेरीफाई कर दोगे तो यहाँ पे देखिए इसके अंदर आप लॉगिन हो जाओगे और यहाँ पे देखिए आपकी जो प्रोफाइल है वो प्रोफाइल आपको अपडेट करना पड़ेगा। यदि आप पहली बार इसके अंदर लॉगिन करने जा रहे हैं तो यहाँ पे देखिए नीचे कोने में आपको मेरी प्रोफाइल का ऑप्शन आपको यहाँ पे नजर आएगा। तो यहाँ पे देखिए आपके मोबाइल नंबर से यहाँ की जानकारी वो ऑटोमेटिक है यहाँ पे आ चुकी है। ठीक है, बस इतना काम आपको सबसे पहले करना है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे जैविक खाद के लिए आवेदन form भरना है और आवेदन form भरने के लिए यहाँ पे देखिए आपको काफी सारे ऑप्शन नजर आ रहे हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाता है मेरा आवेदन, मैं आपको यहाँ पे हाईलाइट करके वो दिखा रहा हूं। ठीक है, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो और दो चार ऑप्शन है आपके सामने आ जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको आवेदन के लिए क्लिक करें, मैं आपको यहाँ पे हाईलाइट करके वो दिखा रहा हूं। इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आप किसके लिए आवेदन वो करने जा रहे हैं। जैव एजेंट है, जैव उर्वरक है, जिप्सम के लिए है, बीज के लिए है या प्रशिक्षण के लिए। तो अपन तो जैविक खाद के लिए आवेदन करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है ये जो जैव उर्वरक है, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए सदस्य का नाम पूछा जाएगा। अब आपको वही सदस्य है वो सिलेक्ट करना है जिस सदस्य के नाम यहाँ पे जमीन है। ठीक है, तो मैं उस सदस्य को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूं। फिर आपको ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, तो फिर से आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी है वो आएगी। ध्यान रखना आपका जो जन आधार कार्ड है या फिर आपका जो आधार कार्ड है उसी मोबाइल नंबर पे ओटीपी है वो आने वाली है। ये ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। ओटीपी डालने के बाद आपको ओटीपी सत्यापित करें इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, तो आपकी ओटीपी है वो वेरीफाई हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे देखिए जो कैंडिडेट है या फिर किसान है उसकी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। सबसे ऊपर उसकी फोटो मिलेगी, मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे मिलेगा, उनके पिता का नाम, उसकी कैटेगरी है, उनका एड्रेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एक जानकारी आपसे पूछी गई है, कृषि भूमि का स्थान। यहाँ पे पूछा गया है क्या प्रस्तावित फसल का स्थान जन आधार में उल्लेखित पते के अनुसार है।
तो आपको यहाँ पे यस करना है। तो देखिए कई बार क्या होता है कि मान लीजिए जो किसान है उसके जन आधार कार्ड में एड्रेस है वो कहीं दूसरी जगह का होता है और उसकी जो जमीन है वो किसी दूसरी जगह पे होती है। तो ऐसे में यदि जमीन एक जगह ही है तो आपको यहाँ पे हाँ पे क्लिक करना है। अगर आपका एड्रेस अलग है और आपकी जमीन कहीं दूर है तो आपको नहीं वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे हाँ पे क्लिक कर रहा हूं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए आपका जिला आ गया, आपकी पंचायत समिति आ गई, आपका जो गांव है वो यहाँ पे आ जाता है। अब इसके बाद आपका जो क्षेत्र है वो आपको यहाँ पे चूज करना है। इसके बाद आपका पिन कोड आपको नजर आएगा। इसके बाद आगे यहाँ पे पूछा गया है किसान की श्रेणी का चयन करें, किसान का प्रकार कैसा है ये सिलेक्ट करना है। लघु है, सीमांत है। लघु का मतलब यह है कि जिनके पास है एक दो बीघा जमीन है। सीमांत का मतलब है लगभग आठ नौ दस बीघा जमीन है। और यदि इससे बड़ा यहाँ पे किसान है तो यहाँ पे आपको अन्य वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। साथियों आपको यहाँ पे जानकारी देना चाहूंगा, देखिए जैविक खाद उन्हीं किसानों को मिलने वाली है जिनके यहाँ कम से कम दस बीघा जमीन है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे आगे पूछा गया है फसलों के लिए मौसम का चयन करें। तो आप कौन सी फसल के लिए जैविक खाद लेना चाहते हैं उस फसल का चुनाव आपको यहाँ पे करना है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं, एक रबी की फसल है, एक है खरीफ की फसल। तो रबी का मतलब ये है कि सर्दियों में बोई जाने वाली जो फसलें हैं और खरीफ वाली जो फसल है वो गर्मियों की फसल होती है। तो जिस फसल के लिए आप ये जैविक खाद लेना चाहते हैं उसको यहां से सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे रबी को वो सिलेक्ट कर लिया। चलिए इसके बाद आगे यहाँ पे पूछा गया है कि जैव उर्वरक विवरण हेतु प्रस्तावित फसलों का चयन करें। तो यहाँ पे देखिए आपको फसल का चयन करना पड़ेगा, कौन सी फसल के लिए आप ये जैविक खाद वो लेने जा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए फिलहाल की स्थिति में दो फसलों के नाम आ रहे हैं, एक तो चना आ रखा है, एक मसूर आ रखा है, ठीक है ना। तो हो सकता है कि बाद में आपको दूसरे नाम हो देखने को मिल जाए। तो मैं यहाँ पे चना है इसको सिलेक्ट कर रहा हूं, ठीक है। इसके बाद आगे यहाँ पे देखिए पूछा गया है किसान का क्षेत्रफल हेक्टेयर के अंदर, यानी यहाँ पे किसान की जो जमीन है वो कितनी है उसके बारे में आपको यहाँ पे है जानकारी देनी है। तो यहाँ पे आपकी जितने भी हेक्टेयर में भूमि है वो लिख दीजिएगा और यहाँ पे वन पॉइंट जीरो तो आपको जरूरी लिखना है, ठीक है। चलिए इतना काम करने के बाद एक बार के लिए आपका काम है वो कंप्लीट हो गया। और इसके बाद लास्ट में आपको सबमिट का ऑप्शन मिल रहा है, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यदि किसी प्रकार का कोई एरर रहता है तो ये एप्लीकेशन है आपको अपने आप वो बता देगी, अन्यथा इसकी नेक्स्ट स्टेप है वो आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए अपनी स्क्रीन पे है वो मैसेज आ चुका है कि आपका जो फॉर्म है या फिर आपकी जो रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली सबमिट हो गई और एक जो मैसेज है वो आपके मोबाइल नंबर पे भी आ जाएगा।
अब दोस्तों आवेदन तो आपने कर दिया, अब देखिए मात्र आवेदन करने से आपको ये जो जैविक खाद वो नहीं मिलने वाली। अब सबसे पहले यहाँ पे आपके तहसील लेवल का जो कृषि विभाग है उसके पास ये रिक्वेस्ट जाएगी। अब वहां से आपके पास वो कॉल आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको अपने दस्तावेज हैं वो लेके जाने। कौन कौन से दस्तावेज हैं यहाँ पे देखिए, एक तो आपका जन आधार कार्ड है, आपका आधार कार्ड है, ठीक है, और इसके साथ आपकी जो जमाबंदी है, खेत की जो भूमि है उसकी जो जमाबंदी है वो आपको साथ में लेके जानी है और वहां पे जाके आपको व्यक्तिगत है वो जमा करवा देना। व्यक्तिगत जमा करवाने के बाद है वो आपके फॉर्म को वेरीफाई कर देंगे और उसके बाद भैया ये जो सब्सिडी है वो आपके अकाउंट में है वो सीधे रूप से वो आ जाएगी। अधिक जानकारी के लिए संबंधित जो कृषि विभाग है आपके तहसील लेवल पे, उससे आपको संपर्क करना पड़ेगा, क्योंकि समय समय के अनुसार है नियमों में परिवर्तन हो सकता है। यहां पे मैंने आपको ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरने की प्रोसेस के बारे में जानकारी है वो दी है। अब दोस्तों यदि आप अपनी एप्लीकेशन का स्टेटस देखना चाहते हो कि वो वेरीफाई हुई है या फिर रिजेक्ट हुई है, वो मामला क्या है, तो यहां पर ही देखिए आपको ऑप्शन है वो देखने को मिल जाता है। एक बार आपको यहां पे थोड़ा सा पीछे आना है और पीछे आने के बाद यहां पे देखिए सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा आवेदन की स्थिति जांचें। इस वाले ऑप्शन पे आपको यहां पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहां पे देखिए आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, एक है आवेदन क्रमांक, दूसरा जन आधार संख्या। तो आप इन दोनों तरीकों से है अपने आवेदन की स्थिति वो चेक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आवेदन क्रमांक है वो यहाँ पे डाल रहा हूं। उसके बाद आपको प्रकार का चयन करना है। तो आपने सब्सिडी के लिए आवेदन किया था, फिलहाल की स्थिति में अनुदान, ठीक है ना, हिंदी में इसे अनुदान बोलते हैं, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे विभाग के बारे में आपसे पूछा जाएगा, कृषि विभाग है, इसे सिलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पे सब्सिडी कौन सी है, किस प्रकार की सब्सिडी है, तो हमने यहाँ पे जैव एजेंट जैव उर्वरक है, इसके लिए अभी हमने यहाँ पे आवेदन किया था। और यहाँ पे आवेदन क्रमांक है वो मैं डालता हूँ, यहाँ पे मेरे पास मैं दूसरा मोबाइल ले लेता हूँ, मुझे याद थोड़ी है, है ना, तो मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ चौबीस, यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ एक बार, चलिए मैंने ये डाल दिया। फिर सबमिट पे क्लिक करते हैं और सबमिट पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे अलर्ट आ रखा है नो रिकॉर्ड फाउंड। तो हो सकता है कि शायद यहाँ पे देखिए अभी हमने आवेदन है वो सबमिट किया है, इस वजह से ये एरर है वो सामने आ रहा है। लेकिन उसके बाद है यानी 24 घंटे के बाद है आप इसका स्टेटस है वो चेक कर सकते हो। तो दोस्तों यही प्रोसेस है, बस इसी प्रोसेस से है आपको है जैविक खाद के लिए आवेदन फॉर्म भरना है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए किसानों के लिए राजस्थान सरकार के द्वारा काफी सारी योजनाएं हैं वो संचालित की जा रही हैं, जिनका समय समय पे है आपको लाभ उठाना चाहिए। अब यदि आप किसी भी किसान से संबंधित योजना के बारे में और अधिक जानकारी मेरे द्वारा लेना चाहते हैं तो आप कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा, डिटेल के साथ पूरी जानकारी बता दूंगा।
हालांकि ये वीडियो तो वैसे तो दो चार मिनट की होने वाली थी, लेकिन मुझे गहराई से आपको जानकारी देनी पड़ती है, क्योंकि मेरे प्यारे प्यारे, मेरे भोले भोले जो किसान साथी हैं, जो इस देश के विकास में सबसे ज्यादा अपना सहयोग देते हैं, उनके लिए तो भैया मैं डिटेल से जानकारी देना उचित है वो समझता हूं। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में भी है वो शेयर कीजिएगा, ताकि यार हर एक किसान साथी की है वो मदद हो सके। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।